नमस्कार दर्शकों, स्वागत है आप सभी का आज के इस खास सेगमेंट में, जहां मैं आपको बताऊंगा कि पितृदोष निवारण के ऐसे उपाय जो आप केवल रत्नों को धारण करके कर सकते हैं। यूं तो सबसे बेहतर उपाय यह होता है कि आप विधिवत रूप से shradh करें, तर्पण करें, लेकिन इसके अलावा भी आज हम आपको बताएंगे कि किस प्रकार आप कुछ विशेष रत्न धारण करके अपने जीवन में पितृदोष की समस्याओं का निवारण कर सकते हैं। इससे न केवल आपको पितरों का आशीर्वाद मिलेगा, बल्कि जीवन में तरक्की के भी नए रास्ते खुल जाएंगे। तो सबसे पहले जान लेते हैं आखिर यह पितृदोष होता क्या है। सबसे पहले इस बात को जानना बहुत ज़रूरी है और इसके नेगेटिव इफेक्ट से कैसे बचा जा सकता है। अगर आपकी जन्म कुंडली में पितृदोष है तो आपको हेल्थ की प्रॉब्लम, हेल्थ इश्यूज आ सकते हैं, कैरियर में रुकावटें आती हैं, फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स आपको आती रहती हैं, पारिवारिक विवादों का सामना, साथ ही साथ पुत्र प्राप्ति में भी अड़चनों का सामना करना पड़ता है व्यक्ति को। कई बार तो ऐसा देखा गया है कि शादी ब्याह में भी अड़चनें आ जाती हैं और समझ में नहीं आता कि इसके पीछे कारण क्या है, क्यों ये समस्याएं हमें घेरे हुए हैं और इसका समाधान कैसे किया जा सकता है। तो घबराएं नहीं बिल्कुल भी, क्योंकि ज्योतिष शास्त्र में पितृ दोष के बुरे प्रभाव को दूर करने के लिए कुछ खास रत्न बताए गए हैं जो न सिर्फ पितृदोष के बुरे प्रभावों को कम करते हैं बल्कि जीवन में पॉजिटिविटी को भी बढ़ाते हैं। आइए एक एक करके इन रत्नों के बारे में जानते हैं। सबसे पहला रत्न है माणिक, जिसे हम रूबी के नाम से जानते हैं। देखिए, ये रत्न जो है सूर्य से संबंधित रत्न है और इसे धारण करने से सूर्य मजबूत हो जाता है, उसे बल मिल जाता है। अब आप सोच रहे होंगे कि सूर्य को बल दे करके उसे मजबूत करके क्या फायदा, तो मैं आपको बता दूं कि इससे आत्मविश्वास बढ़ जाता है, समाज में मान सम्मान प्रतिष्ठा मिल जाती है और सबसे बड़ी बात, पितृदोष के बुरे प्रभाव से भी छुटकारा मिल जाता है, क्योंकि पितृदोष का बहुत ही प्रबल संबंध सूर्य के साथ ही है। इसे धारण करने का सही तरीका है, इसे संडे के दिन सोने या तांबे की अंगूठी में जड़वाकर अनामिका उंगली में पहन सकते हैं। अब बात करते हैं कि दूसरे महत्वपूर्ण रत्न की, जो कि पीला पुखराज है, यानी येलो सफायर। इसे बृहस्पति का रत्न माना जाता है, यानी गुरु का रत्न माना जाता है और इसे धारण करने से बृहस्पति की स्थिति मजबूत हो जाती है पत्रिका के अंदर।
बृहस्पति के मजबूत होने से आपके जीवन में ज्ञान, धन और समृद्धि का वास हो जाता है। अगर आपकी कुंडली में पितृदोष की वजह से कोई परेशानी चल रही है तो पीला पुखराज आपकी पूरी सहायता करेगा। लेकिन याद रखें, ये रत्न हर किसी के लिए यूजफुल नहीं होते, इसलिए इसे धारण करने से पहले आपको किसी ज्योतिषी से सलाह लेनी चाहिए। मित्रों, एक प्रश्न और भी उठता है कि इन जेमस्टोनों को कैसे धारण किया जाए और इन्हें धारण करने में कितनी जल्दी प्रभाव की उम्मीद की जा सकती है। देखिए, आपको इस बात को स्पष्ट कर दूं कि हर व्यक्ति की पत्रिका अलग-अलग होती है, इसलिए हर रत्न का असर भी अलग देखने को मिलेगा। लेकिन एक बात बिल्कुल तय है कि अगर सही तरीके से, सही गाइडेंस में आप इन रत्नों को धारण कर लेंगे तो जीवन की रूपरेखा ही बदल जाएगी, सभी समस्याओं का छुटकारा तुरंत मिल जाएगा। इसलिए मैं चाहता हूं कि आप लोग बालाजी ज्योतिष पीठ के एक्सपर्ट एस्ट्रोलॉजरों से बात कर सकते हैं, अपनी जन्म कुंडली को दिखा सकते हैं, हमसे भी बात कर सकते हैं। आज के इस खास सेगमेंट में बस इतना ही। आशा करता हूं कि जानकारी आपके लिए उपयोगी साबित होगी। हमारे साथ बने रहिए। जय श्री राम, जय श्री बालाजी। धन्यवाद।